हेलो दोस्तों, दिवाली के बाद सर्दियाँ स्टार्ट हो जाएगी और अभी इंडिया के कुछ स्टेट तो ऐसे हैं जहाँ पे अभी से सर्दी स्टार्ट हो चुकी है। तो अगर ऐसे में आप सर्च कर रहे हैं best geyser तो डेफिनेटली आप एकदम सही वीडियो पर आए, क्योंकि इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा कि geyser को बाय करते टाइम पे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स होते हैं जो हमें कंसीडर करने चाहिए या पैरामीटर्स होते हैं जो ध्यान में रखने चाहिए। साथ ही साथ कुछ ऐसे geyser के मॉडल भी है वो भी सजेस्ट करूंगा जो कि सबसे बेस्ट है और उन्हें आप कंसीडर कर सकते हैं। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है कॉज ऑफ, क्योंकि इस वीडियो में आपको बाइंग पॉइंट्स बताने वाला हूं और ऐसे बाइंग पॉइंट्स आपको कोई भी नहीं बताएगा। तो अगर आपको कुछ पॉइंट्स पहले से पता है तो आप डायरेक्ट टाइमलाइन से जंप कर सकते हैं। बाकी वीडियो में देर न करते हुए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों टाइप्स ऑफ geyser की। तो geyser आपको मार्केट के अंदर दो टाइप के देखने को मिलते हैं, एक instant geyser और एक storage geyser. Instant geyser जो है, अगर आप सर्दी के अंदर गर्म पानी से छोटे-मोटे काम करना चाहते हैं, जैसे बर्तनों को धोना, हैंड वॉश या हाथ मुंह धोना, तो ऐसे में आप इंस्टेंट जो geyser होता है उसे कंसीडर कर सकते हैं। और वहीं आपको बाथरूम के लिए, नहाने के लिए geyser चाहिए तो आपको storage geyser कंसीडर करना पड़ेगा, जो कि आपको 10, 15 और 25 लीटर की कैपेसिटी के अंदर देखने को मिलता है। इसके बाद जो सेकंड पॉइंट है दोस्तों वो है कैपेसिटी की, भाई आपको कितने मेंबर के अकॉर्डिंग कितने लीटर की कैपेसिटी वाला geyser बाय करना चाहिए। वेल, अगर आप एक कपल हैं या बैचलर हैं, एक दो जने हैं अपने घर के अंदर, तो ऐसे में आप एक 10 लीटर की कैपेसिटी वाले geyser को कंसीडर कर सकते हैं। वहीं 3 से 4 मेंबर है तो आप 15 लीटर की कैपेसिटी वाले को कंसीडर कर सकते हैं, और 4 से एबव है, ज़्यादा फैमिली मेंबर है, बड़ी फैमिली है, तो ऐसे में आपको एक 25 लीटर की कैपेसिटी वाला geyser कंसीडर करना चाहिए, जो कि सबसे बेस्ट रहता है। और instant geyser की बात करें तो ये 3 लीटर की कैपेसिटी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं और मैक्स 6 लीटर तक की कैपेसिटी तक जाते हैं। तो ये डिपेंड ऑन यूजेस होता है और इस वीडियो हम सिर्फ storage geyser की ही बात करें। इसके बाद जो थर्ड पॉइंट है दोस्तों वो है geyser का पावर कंजप्शन। तो बेसिकली आप 10 लीटर का geyser बाय करो, 15 लीटर का बाय करो या 25 लीटर का बाय करो, सभी geyser की कैपेसिटी डिफरेंट होती है, लेकिन उनका जो कंजप्शन होता है, जो उनकी पावर वोल्टेज होती है वो 2000 वॉट ही होती है, ये चीज ध्यान रखना। तो 2000 वॉट का अगर आप geyser एक घंटा चलाते हैं तो वो आपकी 2 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करेगा। और साथ ही साथ जितने भी मॉडल इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वो 5 स्टार रेटेड geysers होंगे। और ये भी चीज आपको ध्यान रखनी है कि आप जब भी कोई geyser बाय करते हो वो 5 स्टार रेटिंग वाला हो, जिससे उसकी इलेक्ट्रिसिटी efficiency का पता लगता है। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों वो है बार प्रेशर। अब बार प्रेशर मतलब होता है कि आपका geyser है वो कितने प्रेशर को आराम से झेल सकता है। और जो डोमेस्टिक geyser डिजाइन किए जाते हैं 6 से 8 बार प्रेशर के लिए सूटेबल होते हैं और इसी हिसाब से इनका डिजाइन किया जाता है, क्योंकि अगर आप अपनी घर के अंदर रहते हैं, सिंगल ग्राउंड फ्लोर पर रह रहे हैं, तो आपको दिक्कत नहीं आने वाली। ये बार का प्रेशर का जो इशू आता है ये उन लोगों को आता है जो मल्टीज के अंदर रहते हैं, हाई राइज बिल्डिंग के अंदर रहते हैं। तो ऐसे में ये geyser सबसे बेस्ट है और आपको एक 8 बार प्रेशर वाला geyser कंसीडर करना है, फिर चाहे आप कोई से भी फ्लोर पे रहो मल्टीज के अंदर। इसके बाद जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है दोस्तों वो इंडिया के अंदर वो है हार्ड वाटर की प्रॉब्लम। तो अगर आपके बाथरूम के अंदर हार्ड वाटर आता है तो मेक श्योर आप एक geyser के साथ सेडिमेंट फिल्टर या वाटर सॉफ्टनर जरूर यूज करें, उससे क्या होगा कि आपका जो geyser है उसका टैंक और जो उसका एनोड रोड है वो दोनों सेफ रहेंगे। ऐसे में क्या होता है कि अगर हार्ड वाटर आपके geyser के टैंक के अंदर चला जाता है तो जो उसकी एनोड रोड होती है वो सेडिमेंट और सॉल्ट दोनों को डिटेक्ट कर लेती है, अदर पार्टिकल्स को डिटेक्ट कर लेती है और अपने आप पे रस्टिंग, कोरोजन और लाइम स्केल उन पे बिल्डअप होना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से आपका टैंक भी डैमेज हो सकता है और आपकी रॉड भी डैमेज हो जाती है। और बहुत से लोग जो है रॉड को फिर बाद में चेंज भी कराते हैं, जिसका खर्चा 600 से 800 रुपए के बीच में आता है। लेकिन ये भी कराने की आपको जरूरत नहीं है अगर आप एक वाटर सॉफ्टनर geyser के साथ यूज करते हैं। मेक श्योर हार्ड वाटर एक बार घर के अंदर चेक कर लें। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको टीडीएस मीटर बाय करना है और अपने घर का टीडीएस लेवल मेजर करना है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों वो है इनर टैंक कोटिंग। अब इनर टैंक कोटिंग क्या है, ये तो हमारे टैंक को रस्टिंग, कोरोजन और जो लाइम स्केल है उससे बचाने का काम करती है और ये हर एक ब्रांड के मॉडल के अंदर डिफरेंट डिफरेंट देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। अब मैं आपको बताऊंगा कितने टाइप की कोटिंग होती है और कौन सी कोटिंग सबसे बेस्ट होती है। सबसे पहले है दोस्तों ग्लास टैंक कोटिंग। ये कोटिंग बहुत कॉमन है और आपको geyser के बहुत सारे मॉडल के अंदर देखने को मिल जाएगी। ये स्मूथ, ड्यूरेबल और कोरोजन रेजिस्टेंट लेयर बनाती है आपके टैंक के ऊपर, ताकि आपके टैंक को ये हार्ड वाटर और रस्टिंग और लाइम स्केल से बचा सके। इस टाइप की कोटिंग को दोस्तों ग्लास पाउडर को हाई टेम्परेचर पे मेटल के सरफेस पे फ्यूज करके बनाया जाता है, ताकि ये आपके टैंक को लॉन्ग टाइम तक कोरोजन से और हार्ड वाटर से बचा सके। इसके बाद है दोस्तों पोर्सलिन एनिमल कोटिंग। ये कोटिंग भी कोरोजन से बचाती है, टैंक के इनर सरफेस पर एक प्रोटेक्टिव बैरियर बनाती है और ये मिनरल डिपॉजिट और रस्टिंग से प्रोटेक्शन देती है। इसमें सिलिका, क्ले और दूसरे मिनरल्स का मिक्सचर होता है जो कि मेटल सरफेस पर मेल्ट करके लगाया जाता है और बाद में जब ये हार्ड हो जाती है तो कोरोजन रेजिस्टेंट लेयर बनाती है ताकि आपके टैंक को ये कोरोजन और लाइम स्केल से बचा सके। इसके बाद है दोस्तों पॉलीमर कोटिंग। कुछ geysers में आपको पॉलीमर कोटिंग देखने को मिलती है जो कि कोरोजन और हार्ड वाटर के साथ स्केलिंग से भी बचाती है और ये कोटिंग सॉल्ट डिपॉजिट और टैंक के अंदर होने वाले केमिकल रिएक्शन से भी प्रोटेक्शन देती है। इस टाइप की कोटिंग को केमिकली ट्रीटेड किया जाता है प्लास्टिक और रेजिन्स के साथ और ये टैंक के अंदर एक प्रोटेक्टिव फिल्म बनाती है ताकि आपके टैंक को कोरोजन से बचा सके और साथ ही साथ जो मिनरल बिल्डअप होते हैं उससे भी प्रोटेक्शन दे सके। इसके बाद जो नेक्स्ट कोटिंग है दोस्तों वो खुद है स्टेनलेस स्टील के टैंक। कुछ geysers में आपको स्टेनलेस स्टील के इनर टैंक देखने को मिलते हैं जिसमें एडिशनली कोई कोटिंग की रिक्वायरमेंट नहीं होती, क्योंकि स्टेनलेस स्टील जो होता है वो नेचुरली रस्टिंग और कोरोजन रेजिस्टेंट होता है। लेकिन ये टैंक्स जो होते हैं ना आपको महंगे महंगे geysers के अंदर ही देखने को मिलते हैं। स्टेनलेस स्टील में जो है दोस्तों नेचुरली क्रोमियम और निकल जैसे एलिमेंट होते हैं जो कि कोरोजन से बचाते हैं और साथ ही साथ लाइम स्केल से भी बचाते हैं। इसके बाद जो सबसे फेमस कोटिंग है दोस्तों वो है ब्लू डायमंड कोटिंग। ये एक स्पेशल कोटिंग होती है जो कि आपको सिर्फ प्रीमियम geysers के अंदर ही देखने को मिलती है। जो ब्लू डायमंड कोटिंग है दोस्तों ये खास करके हार्ड वाटर वाले एरिया जो होते हैं उनके लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि ये कोरोजन रेजिस्टेंट होती है और साथ ही साथ काफी ज्यादा ड्यूरेबल भी होती है और आपकी टैंक की लाइफ को एनहेंस करती है। इस टाइप की कोटिंग को दोस्तों सिरेमिक और मेटल पार्टिकल्स के साथ स्पेशल केमिकल का यूज करके बनाया जाता है जो कि आपके टैंक को कोरोजन और लाइम स्केल से बचाते हैं। और सबसे ज्यादा अच्छी बात यह है कि ये सबसे ज्यादा लॉन्ग टाइम तक चलने वाली कोटिंग होती है, इसलिए ये सबसे ज्यादा प्रीमियम मानी जाती है और महंगे geysers के अंदर आपको देखने को मिलती है।
और स्पेशली अगर आप हार्ड वाटर वाले एरिया के अंदर रहते हैं तो इस geyser को आपको कंसिडर करना है, मतलब ब्लू डायमंड कोटिंग वाले geyser को आपको कंसिडर करना है। इसके बाद लास्ट not the least दोस्तों टाइटेनियम एनिमल कोटिंग, ये भी थोड़ी प्रीमियम कैटेगरी के geysers के अंदर ही आपको देखने को मिलती है और इसमें भी आपको टाइटेनियम मेटल्स और अदर मिनरल्स के इन्फ्यूज करके मेटल सरफेस पे टैंक पे लगाया जाता है ताकि आपके टैंक को लाइम स्केल, कोरोजन और रस्टिंग से बचाया जा सके और उसकी लाइफ को इनहेंस किया जा सके। तो दोस्तों ये सारी कोटिंग आपको geyser के मॉडल्स के अंदर देखने को मिल जाती है। अब आपको समझ में आ गया होगा कि कौन सी कोटिंग सबसे बेस्ट है, वो है ब्लू डायमंड कोटिंग और कॉमन जो आपको देखने को मिलती है ग्लास लाइन कोटिंग। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों geyser के सेफ्टी फीचर की। तो geyser के अंदर बेसिकली आपको तीन एडवांस सेफ्टी फीचर देखने को मिल जाते हैं। पहला कैपिलरी थर्मोस्टेट जो कि टेम्परेचर कंट्रोल डिवाइस है। दूसरा ऑटोमेटिक थर्मल कटआउट, अगर आपके geyser के अंदर वाटर एक सर्टेन टेम्परेचर से ऊपर चला जाता है तो ऑटोमेटिक ये इलेक्ट्रिसिटी को कट कर देगा ताकि आपका geyser भी सेफ रहेगा और वाटर भी हायर टेम्परेचर पे नहीं जाएगा, जिससे कोई एक्सीडेंट ना हो। उसके बाद आपको मिलता है मल्टी फंक्शनल सेफ्टी वॉल, जो कि geyser के अंदर जो होता है हॉट वाटर का जो प्रेशर होता है उससे क्या होता है डैमेज होने से आपके geyser को और geyser के पाइप्स को बचाता है। तो ये फीचर आपको geyser के मॉडल्स के अंदर या geysers के अंदर देखने को मिल जाते हैं फॉर द सेफ्टी वाइज. इसके बाद एक टिप दे देता हूँ, मेक श्योर geyser को ड्राई हीटिंग पे कभी भी नहीं चलाना है, मतलब कि geyser के अंदर पानी नहीं है तो आप उसे ऑन कर दो, ऐसा मत करना, उससे टैंक और जो एनोड रोड है दोनों डैमेज हो जाएगी, ये चीज आपको ध्यान रखना है। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों वो है वारंटी और आफ्टर सेल सर्विस। तो वारंटी आपको हर एक ब्रांड के मॉडल पे अलग अलग देखने को मिलती है। तो एक मिनिमम क्राइटेरिया ये है कि geyser पे आपको टू इयर्स की वारंटी देखनी है, उसकी रॉड पे आपको टू इयर्स की वारंटी देखनी है और टैंक पे आपको मिनिमम फाइव इयर्स की वारंटी देखनी है। अब बात करें आफ्टर सेल सर्विस की, तो मेक श्योर कोई सा भी प्रोडक्ट बाय करो, चाहे फिर geyser हो या कोई सा भी अप्लायंस हो, एक बार उस प्रोडक्ट को बाय करने से पहले अपने एरिया के अंदर उस कंपनी का नियर बाय सर्विस सेंटर पता कर लेना, क्योंकि बाद में अगर आपको प्रॉब्लम आई तो फिर आप एंड वक्त पे कॉल लगाओ, अगर आपको पता लगेगा तो फिर बहुत बड़ा दिक्कत हो जाएगी और फिर आप उस geyser को लेके कहाँ भागोगे, तो ये चीज ध्यान रखना। नाउ बात करते हैं इंस्टॉलेशन पार्ट की। तो जितने भी कंपनी होती है जब geyser सेल करती है तो मोस्टली 95% कंपनीज आपको फ्री में geyser का इंस्टॉलेशन प्रोवाइड करती है। कुछ ही कंपनी होगी एज ए एक्सेप्शन जो कि नहीं करते होंगे और वो उनका चार्जेस होता है 600 से 700 रुपए इंस्टॉलेशन का, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। तो एक बार कंपनी का जो geyser आप बाय करने वाले हो उसकी कंपनी को कॉल करके इंस्टॉलेशन भी पता कर लो अपने एरिया के अंदर कि फ्री है कि नहीं। तो दोस्तों ये वो कुछ ऐसे पॉइंट्स थे जो कि आपको geyser को बाय करते टाइम पे हमेशा ध्यान में रखने चाहिए। अब बात करते हैं बेस्ट फाइव ऐसे geyser की मॉडल जिन्हें आप कंसीडर कर सकते हैं। वेल, वीडियो ऑलरेडी लंबा हो चुका है तो इसे हम जल्दी जल्दी खत्म करते हैं क्योंकि फीचर्स और सारी चीजें तो मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं best geyser. अब फर्स्ट नंबर पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों Orient Electric Enamor plus 15 litre geyser, जो कि आपको मल्टीपल कैपेसिटी के अंदर भी देखने को मिल जाएगा।
फाइव स्टार geyser है जो कि आपको 2000 वॉट की पावर के साथ देखने को मिल जाता है। ये काफी अच्छा geyser है, इसे आप कंसीडर कर सकते हैं। इस geyser के अंदर आपको 2000 वॉट की पावर देखने को मिल जाती है, हाई क्वालिटी पॉलीमर बॉडी देखने को मिल जाती है और इसमें आपको टाइटेनियम एनिमल कोटेड टैंक देखने को मिलता है जो कि आपको काफी अच्छी परफॉर्मेंस देगा। उसके बाद glass line coated heating element मिलता है और 27% थिक मैग्नीशियम की रॉड देखने को मिल जाती है जो कि आपके टैंक की लाइफ को भी इनहेंस करती है। उसके बाद three level advance safety feature देखने को मिल जाते हैं, capillary thermostat, automatic thermal cutout और मल्टी फंक्शन वॉल। ये geyser जो है दोस्तों I P X four waterproof body के साथ आता है, तो आपको करंट लगने की कोई दिक्कत नहीं है। Eight bar pressure compatible geyser है और टेम्परेचर कंट्रोल आप इसके वायर नॉब कर सकते हैं। बात करें वेट की तो ओरिएंट इलेक्ट्रिक के इस geyser का जो वेट है वो है टेन के जी और जो ओरिएंट है आपको इस geyser के ऊपर टू इयर्स की वारंटी ऑफर करता है, फोर इयर्स की एलिमेंट पे ऑफर करता है और सेवन इयर्स की वारंटी आपको इसके टैंक पे देखने को मिल जाती है बाय ब्रांड। बात करें प्राइस की तो seven thousand one hundred ninety nine rupees इस ओरिएंट इलेक्ट्रिक एनामोर geyser का प्राइस है दोस्तों, जिसे आप आराम से कंसिडर कर सकते हैं। और इस geyser के अंदर आपको मल्टीपल कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। तो इस geyser का मॉडल का जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। बहुत अच्छा geyser है, 30 से 35 मिनट के अंदर आपके पानी को गर्म कर देगा। हालांकि कुछ geyser के मॉडल 45 मिनट का टाइम भी लेते हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ये geyser अच्छा है, इसको आप चेकआउट कर सकते हैं। बढ़ते हैं सेकंड नंबर के geyser की तरफ। अब सेकंड नंबर पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों Crompton Solarian Q 15 litre geyser और ये भी 5 स्टार रेटेड geyser है, 2000 वॉट पावर के साथ आता है और दिखने में भी काफी प्रीमियम लगता है। वेल, इस geyser के सारे स्पेसिफिकेशन आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, क्योंकि geyser के अंदर जो सारे स्पेसिफिकेशन होते हैं वो ऑलमोस्ट सेम ही होते हैं, बस फर्क होता है तो कोटिंग का और वारंटी और प्राइस का। तो इस geyser के अंदर आपको जो है नैनो पॉलीबोन टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है जो कि आपके स्टोरेज टैंक को और ज्यादा ड्यूरेबल बनाती है। उसके बाद glass line coated heating element मिलता है और वही three level advance safety feature, eight bar pressure compatibility और सभी कॉमन फीचर आपको देखने को मिल जाते हैं geyser के अंदर। वेल, ये geyser का डिजाइन बहुत अच्छा है और ब्रांड आपको इस geyser पे टू इयर्स की वारंटी देती है, एलिमेंट पे भी टू इयर्स की वारंटी देती है और टैंक पे आपको सेवन इयर्स की वारंटी देती है। प्राइस है इसका seven thousand two hundred ninety nine rupees. बहुत अच्छा geyser है दोस्तों, काफी अच्छे से वर्क करता है और ये भी आपके 30 से 35 मिनट के अंदर पानी को गर्म कर देगा। इसका भी बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से जाके आप इसे चेकआउट कर सकते हैं। अब थर्ड नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों ऊंचा एक्वेरा का 15 लीटर geyser. ये भी 5 स्टार geyser है, 2000 वाट की पावर रेटेड कैपेसिटी के साथ आता है और इसके अंदर भी आपको ऑलमोस्ट सारे फीचर देखने को मिल जाते हैं जो कि कॉमन है। इसमें आपको ग्लास लाइन कोटिंग देखने को मिलती है, हीटिंग एलिमेंट और टैंक पे दोनों पे। उसके बाद आपको मैग्नीशियम एनोड रोड देखने को मिल जाती है जो कि कोरोजन से प्रिवेंट करती है और बाकी सारे safety feature आपको इस geyser के अंदर देखने को मिल जाते हैं। ब्रांड आपको इस geyser पे 2 ईयर की वारंटी और एलिमेंट पे 3 इयर्स की वारंटी ऑफर करती है और साथ ही साथ इसके टैंक पे आपको 8 इयर्स की वारंटी मिल जाती है। बात करें प्राइस की तो nine thousand four hundred ninety nine rupees इस उषा एक्वेरा geyser का प्राइस है दोस्तों।
और ये भी काफी प्रीमियम जो है geyser है। इस geyser के साथ भी आपको पूरा इंस्टॉलेशन किट देखने को मिल जाता है, जैसे कि इनलेट पाइप, आउटलेट पाइप, और अमेज़न पे इसकी 4.2 रेटिंग है आउट ऑफ 5 और इसके मैंने सारे के सारे रिव्यूज पढ़े, तो इस geyser मॉडल को भी आप कंसीडर कर सकते हैं, ये भी काफी अच्छा है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट वाले geyser की तरफ। अब फोर्थ नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों रकॉर्ड एटर्नो प्रो 15 लीटर geyser, जो कि आपको मल्टीपल कैपेसिटी के अंदर देखने को मिलता है और ये भी 5 स्टार रेटेड geyser है। ये भी काफी अच्छा मॉडल है, आप डेफिनेटली इसे भी कंसीडर कर सकते हैं। इसमें आपको स्पेशल टाइटेनियम एनिमल कोटिंग देखने को मिल जाती है ऑन हीटिंग एलिमेंट, और साथ ही साथ टाइटेनियम स्टील टैंक देखने को मिल जाता है विद टाइटेनियम एनिमल कोटिंग, जो कि लॉन्ग टाइम के लिए सबसे बेस्ट है। अगर आपके एरिया में हार्ड वाटर आता है तो इसे आप डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। ये geyser के अंदर आपको स्मार्ट बाथ लॉजिक टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलती है, जो कि आपकी अप टू 30% इलेक्ट्रिसिटी सेव करने में हेल्प करती है। ब्रांड जो है आपको इस geyser के ऊपर 2 इयर्स की वारंटी ऑफर करता है, एलिमेंट पे आपको 3 इयर्स की वारंटी मिलती है और इसके टैंक पे आपको 7 इयर्स की वारंटी मिल जाती है। बात करें प्राइस की तो seven thousand six hundred ninety nine rupees इस geyser का प्राइस है दोस्तों आज की डेट में। इसके साथ भी आपको इनलेट आउटलेट पाइप सब देखने को मिल जाता है और 4.3 रेटिंग है इसकी आउट ऑफ 5 ऑन अमेज़न। और इसके भी मैंने सारे के सारे रिव्यूज पढ़े हैं, इवन खुद जाके चेकआउट किया, मेरे दोस्त ने भी इसे अपने बाथरूम के अंदर लगा रखा है। तो ये भी काफी अच्छा geyser है, इसका भी बेस्ट बाय लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब बढ़ते हैं फिफ्थ और लास्ट नंबर के geyser मॉडल की। अब फिफ्थ और लास्ट नंबर पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोस्तों एओ स्मिथ का heat board 15 litre 5 star rated geyser. ये geyser भी दोस्तों काफी प्रीमियम डिजाइन के साथ आता है और सबसे ज्यादा डिफरेंट दिखता है अदर geyser के कंपैरिजन में। इस geyser का जो बॉडी मटेरियल है वो हाई क्वालिटी एबीएस प्लास्टिक से बना है, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफी ज्यादा टॉप नॉच है। और इस geyser के अंदर दोस्तों आपको blue diamond glass line coated tank देखने को मिल जाता है, जो कि आपको टू एक्स कोरोजन से प्रिवेंट करता है। साथ ही साथ ग्लास कोटेड हीटिंग एलिमेंट भी मिलता है, जो कि आपको स्केल फॉर्मेशन से भी प्रिवेंट करता है। तो ऐसे में ये geyser काफी प्रीमियम है और लॉन्ग लास्टिंग एनोड रॉड के साथ आता है और इसमें भी आपको सारे के सारे safety features और जो कॉमन फीचर्स होते हैं देखने को मिल जाते हैं। वेल, एओ स्मिथ आपको इस geyser पे 2 इयर्स की वारंटी ऑफर करता है, 4 इयर्स की एलिमेंट पे ऑफर करता है और साथ ही साथ 7 इयर्स की वारंटी आपको इसके टैंक पे देता है। काफी अच्छा geyser है। पहले के टाइम पे इसका प्राइस था पंद्रह हजार रुपए के आसपास और अब इसका प्राइस है दोस्तों ग्यारह हजार चार सौ निन्यानवे रुपए। ये भी काफी अच्छा geyser है। इसकी अमेज़न पे जो है 4.4 रेटिंग है और इसके भी मैंने सारे के सारे रिव्यूज पढ़े। इस geyser मॉडल को भी आप कंसिडर कर सकते हैं और अगर आपकी एरिया के अंदर हार्ड वाटर आता है तो ये आपके लिए सबसे बेस्ट चॉइस हो सकती है, क्योंकि मैं आपको बताया था ब्लू डायमंड कोटिंग आपको सिर्फ प्रीमियम geyser के अंदर ही देखने को मिलते हैं, इसी वजह से इसका प्राइस भी थोड़ा सा प्रीमियम है। बाकी ब्रांड आपको इस geyser के साथ इनलेट, आउटलेट पाइप और इंस्टॉलेशन सब कुछ प्रोवाइड करती है, सब फ्री है, आपको कोई झंझट लेने की जरूरत नहीं है। और दोस्तों ये वो पांच ऐसे बेस्ट जो है geyser मॉडल है जिन्हें आप कंसिडर कर सकते हैं इन दिस winter ऑफ 2024। और आपको इन geyser से रिलेटेड या किसी भी अप्लायंस से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो नीचे मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपके सारे कमेंट के रिप्लाई जल्द से जल्द देने की कोशिश करूंगा। बाकी ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी, इस वीडियो से आपको थोड़ी भी वैल्यू मिली तो मेक श्योर यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले और मैं आप लोगों के लिए ऐसे वीडियोस बनाता रहूँ। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में। Thanks for watching Shopping Bazar.